नमस्कार दोस्तों, रियल वेब में एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ M T M tunnel lite application को आप अपने फ़ोन में कैसे use करेंगे। तो गाइस, अगर आप भी जानना चाहते हो ये एप्लीकेशन है क्या और इसे अपने फ़ोन में कैसे use करें, तो फिर इस वीडियो को देखते रहिए। तो सबसे पहले तो आपको जाना होगा प्ले स्टोर के अंदर, और प्ले स्टोर में आने के बाद इस एप्लीकेशन को अपने फ़ोन में डाउनलोड करेंगे। उसके बाद इस एप्लीकेशन के बारे में और भी जानकारी चाहिए तो अबाउट दिस ऐप का ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर जैसे ही क्लिक करेंगे इसकी पूरी डिटेल यहाँ पर आ जाएगी। अब कैसे एप्लीकेशन को use करना है चलिए मैं आपको बता देता हूँ। इसके अलावा आपके सामने इसके रिव्यूज़, रेटेड, डाउनलोडिंग्स वो सभी आ जाएगी, तो यहाँ से आप जो है इसकी डिटेल जान पाएंगे। अब कैसे एप्लीकेशन को use करना है इसके लिए हम एप्लीकेशन को अपने फ़ोन में पहले ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद एप्लीकेशन थोड़ा सा यहाँ पर लोडिंग लेगा, तो यहाँ पर हम थोड़ा सा वेट करेंगे। अब गाइज एप्लीकेशन ओपन करने के बाद यहाँ पर आपके सामने इस तरह का ऑप्शन आ जाएगा। तो आपको क्या करना होगा, सबसे जो पहला ऑप्शन है इसके ऊपर आप जो ऑटो सेलेक्ट सर्वर है इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे और यहाँ पर गाइज जो भी सर्वर रहेंगे आपके सामने आ जाएंगे। इसमें से जो भी आपको कनेक्ट करना है उसके ऊपर आप क्लिक कीजिए और सर्वर यहाँ पर सेलेक्ट हो जाएगा। और यहाँ पर आप स्टार्ट पे क्लिक कीजिए, जिससे यहाँ पर आपकी जो है कनेक्टिंग यहाँ पर जो है स्टार्ट हो जाएगी। अब एक दो सेकेंड यहाँ पर हम वेट करेंगे, उसके बाद यहाँ पर हमारा जो भी सर्वर हमने सेलेक्ट किया होगा वो सक्सेसफुली हमारे फ़ोन के अंदर जो है कनेक्ट हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर हमारे फ़ोन में जो है कनेक्टिंग स्टार्ट हो गई है और देख सकते हो कनेक्टेड दिखा रहा है, मतलब हमारे फ़ोन में सक्सेसफुली कनेक्टेड हो चुका है। डाउनलोडिंग अपलोडिंग स्पीड आ चुकी है। इसके सेटिंग्स देखनी है तो थ्री लाइन पे क्लिक करके इसकी सेटिंग्स भी, प्राइवेसी पॉलिसी यहाँ पर आप जो देख पाएंगे। तो इस तरह से कनेक्ट कर पाएंगे और इसे रिमूव करना है, डिसकनेक्ट करना है तो कैसे करेंगे, स्टॉप करने के लिए जो स्टॉप वाला बटन है इसी के ऊपर फिर से टैप करना होगा और एक ही क्लिक के अंदर यहाँ से ये जो है डिसकनेक्ट हो जाएगा। तो इस तरह से गाइज आप अपने फ़ोन में इस एप्लीकेशन को use कर सकते हैं।